त्रिकोणमिति। हिंदी का फायदा ये है बच्चा पार्टी कि यहाँ पे बेटा अगर मैं इसको इसका कॉन्फ़िगरेशन वर्ण विन्यास कर दूं तो ये आएगा त्रिकोण और एक आएगा मिति। त्रिकोण मतलब और एक मिति में आकृति हो गई और ये हो गए कोण, तीन कोण, तीन लाइनों से बनी। जैसे अगर मैं बात करूं, छोटी सी बात करूं तो जैसे ये हो गया तो ये त्रिभुज हो गया और इस त्रिभुज की यानी कि ट्रायंगल की हम बात करेंगे, इस त्रिभुज की बात करेंगे, ठीक है ना। जो तीन साइडों से मिलकर बनता है उसे त्रिभुज यानी कि ट्रायंगल कहा जाता है और जो चार साइडों से मिलकर बनता है उसे क्वाड्रिलेटरल यानी कि चतुर्भुज कहा जाता है। ऐसी कोई इमेज जो तीन लाइनों से मिलकर बनती है दैट इज कॉल्ड ट्रायंगल, और ऐसी कोई इमेज जो चार लाइनों से मिलकर बनती है दैट इज कॉल्ड क्वाड्रिलेटरल यानी कि चतुर्भुज कहा जाता है। ठीक है, सबसे पहले हम इन ट्रायंगल के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। टाइप्स ऑफ ट्रायंगल देखेंगे यहाँ पे हम। टाइप्स ऑफ ट्रायंगल देखेंगे बच्चे, टाइप्स ऑफ ट्रायंगल देखेंगे। सबसे पहला आएगा एक एक्यूट एंगल ट्रायंगल, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं न्यून कोण। दूसरा आएगा right angle triangle, right angle triangle आएगा जिसे हम बोलते हैं तो समकोण। तीसरा आएगा ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल, जिसे हिंदी में बोलते हैं हम अधिक कोण। क्या बोलते हैं? अधिक कोण। सबसे पहले हमें इनका बेसिक नॉलेज पता होना चाहिए। मान लो हमारे सामने कोई ट्रायंगल रख दिया उसने उठा के, कोई भी ट्रायंगल रख दिया, जैसे मैंने एक ये रखा यहाँ पे, एक ये रख दिया यहाँ पे, एक ये रख दिया, कि कौन सा ट्रायंगल है, हमें आइडेंटिफाई करना है ट्रायंगल को। तो एक्यूट एंगल, और एक मैं इनकी साइड ले लेता हूँ A B C, A B C, ये राइट एंगल हो गया यानी कि 90 डिग्री हो गया, और ए बी सी ये ले लिया। जैसे मैंने साइड डाली ऐसी डालनी है आपको भी। और मैं यहाँ लिख देता हूँ बेटा C, C is the Largest side of a triangle. C जो है त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा है, सी जो है त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा है। यहाँ पे ट्रायंगल को, ट्रायंगल देखो बहुत काम आएगा। और तो यहाँ पे बेसिकली ट्रायंगल को एक तो हम एंगल के बेसिस पे आइडेंटिफाई करते हैं। जब एंगल तीन गिवन होंगे तब हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि राइट एंगल है, एक्यूट है या ऑब्ट्यूज है। अगर एंगल, ट्रायंगल की अगर साइड गिवन होंगी तब कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि कौन सा ट्रायंगल है, एक्यूट है, राइट है या ऑब्ट्यूज है, तीनों में से। ठीक है, जैसे यहाँ पे ध्यान देंगे, सबसे पहले अगर मैं एक्यूट एंगल ट्रायंगल की बात करूंगा तो बेटा यहाँ पे जो ईच एंगल होगा, each angle angle less than 90 degree, यहाँ पे प्रत्येक एंगल 90 डिग्री से छोटा होगा, 90 डिग्री से छोटा होगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे मैं एक एग्जांपल भी ले लेता हूँ। जैसे मैंने कहा एक 80 डिग्री है और एक 70 डिग्री है और एक 30 डिग्री है। एक ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है? 180 डिग्री, ये पता है सबको। ठीक है, जब ज्योमेट्री पढ़ रहे होंगे आप वहाँ पे थोड़ा सा CDS के लिए, तब वहाँ पे ये सारी चीज़ें हम देखेंगे कि 180 डिग्री क्यों बनता है, बट यहाँ पे इतना नहीं जाना है नीचे को। ठीक है, अभी इतने से ही काम चला लेना है। तो आठ सात पंद्रह, पंद्रह और एक सौ, डेढ़ सौ और तीस कितना हो गया? 180 डिग्री हो गया। तो सारे एंगल 90 डिग्री से छोटे, तो मैं ये कह दूंगा कि जो ये एंगल है ना, सारे के सारे एक्यूट ट्रायंगल बनाएंगे। क्या बनाएंगे? एक्यूट ट्रायंगल बनाएंगे। ठीक है जी, तो यहाँ पे हर एंगल 90 डिग्री से छोटा होगा। यहाँ पे बेटा एक एंगल आपका, यहाँ पे आपका एक एंगल 90 डिग्री का होगा। क्या होगा? 90 डिग्री का होगा। अगर एक एंगल 90 डिग्री का है तो फिर बचा कितना? 90 डिग्री बचा। तो ये यानी कि इसका और इसका, इन दोनों का सम कितना हो जाएगा? 90 डिग्री हो जाएगा। हिमांशु टेल मी, अगर बेटा दिस 90 डिग्री है और अगर मैंने ये 45 लिया तो वो वाला कितना बचेगा? 45 बचेगा। पक्की बात है? Are you sure? अगर my dear student, अगर बेटा ये मैंने 30 लिया तो ये कितना बचेगा? 60 बचेगा। तब क्या ये राइट एंगल रहेगा? बोलो। हाँ, ये अगर मैंने 30 ले लिया और ये 60 ले लिया तो क्या ये 90 बचेगा? प्रैक्टिकली सोच के देखो।
हाँ, रेशियो इनका सेम आना चाहिए तब ये 90 डिग्री रहेगा ना। 45 पे क्या रहेगा, रेशियो सेम रहेगा बेटा, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं उनकी लैंग्वेज के हिसाब से हमें चलना होता है, ठीक है ना, लैंग्वेज में खेल करेगा वो थोड़ा सा। अच्छा जी, यहाँ पे बेटा सिर्फ और सिर्फ एक ही एंगल क्या होगा, जो यहाँ पे थीटा होगा, ये वाला जो थीटा होगा ये बड़ा होगा 90 डिग्री से और छोटा होगा 180 डिग्री से। ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। यहाँ पे जो एक एंगल होगा 90 डिग्री से बड़ा होगा और 180 डिग्री से छोटा होगा। फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ तीनों बातों को। एक्यूट एंगल ट्रायंगल में सारे एंगल 90 डिग्री से छोटे होंगे, राइट एंगल में एक एंगल 90 डिग्री का होगा और ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा और 180 डिग्री से छोटा होगा। अब जैसे एंगल गिवन होंगे क्वेश्चन में तो उस बेस पे हम आइडेंटिफाई कर लेंगे कौन सा ट्रायंगल है, ठीक है। अब बात आती है साइड की। अगर साइड आ जाए तो साइड के बेसिस पे हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा ट्रायंगल है। गेट इट एवरीवन, ठीक है। तो इसके लिए क्या बताया था रे, इसके लिए यहाँ पे नजर आ रहा है दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम बड़ा होना चाहिए बड़ी साइड के स्क्वायर से। क्या, दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम बड़ा होना चाहिए बड़ी साइड के स्क्वायर से। हमने बड़ी साइड कौन सी ली थी राजा, ये रही ना, सी को हमने सबसे बड़ी साइड माना है ट्रायंगल की। दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम बड़ा होना चाहिए बड़ी साइड के स्क्वायर से। और यहाँ पे देखें दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम बराबर होना चाहिए बड़ी साइड के स्क्वायर के। ये हो गया। यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर, दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम छोटा होना चाहिए बड़ी साइड के स्क्वायर के। करिए जी नोट इसे, इस पे जितना लिखा है सारा क्लियर है, ठीक है, करो नोट। वंस नोटेड, ठीक है, नोट करो बेटा जल्दी जल्दी। चले चलो, मैं कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूं और मुझे ये बताओ कौन से ट्रायंगल हैं ये। 8 9 15 ये किस ट्रायंगल की साइडें हैं, 5 6 7, और 5 6 7 किस ट्रायंगल की साइडें हैं। अगला क्वेश्चन 3 4 5 किस ट्रायंगल की साइडें हैं।
देखो जी हमें कुछ नहीं करना यहाँ पे, क्या नहीं करना, कुछ नहीं करना। ये ए हो गया बेटा, ये बी हो गया, सबसे बड़ी साइड सी होगी। ऐसे ये ए हो गया, ये बी हो गया, सबसे बड़ी साइड सी होगी। ए हो गया, बी हो गया, सबसे बड़ी साइड सी होगी। ठीक है सर, तो दो छोटी साइड का स्क्वायर करते हैं यहाँ पे, पहले ये देखते हैं और सी स्क्वायर को अलग लेके चलते हैं। एक आठ का स्क्वायर और नौ का स्क्वायर इक्यासी, सी का पंद्रह का दो सौ पच्चीस हो जाएगा, पक्की बात है। ये कितना आया, चार और एक पाँच, आठ और छः चौदह, एक सौ पैंतालीस, और ये दो सौ पच्चीस आया। बड़ा है छोटा है, बड़ा है, तो किस ट्रायंगल की हो गई ये? जब दो छोटी साइड के स्क्वायर का सम छोटा होगा बड़ी साइड के स्क्वायर से, तो कौन सा हो जाएगा बोलो, ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल हो जाएगा, ये की साइड हो जाएंगी। ठीक है जी, अब आ जाते हैं यहाँ पे। यहाँ पे ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर, सी स्क्वायर को अलग लेके चलते हैं। पाँच का स्क्वायर पच्चीस, छः का स्क्वायर छत्तीस, सात का स्क्वायर उनचास, तो ये कितना हो गया इकसठ, और ये उनचास, तो ये बड़ा हो गया। हाँ, तब छोटी साइड के स्क्वायर का सम बड़ा हो बड़ी साइड के स्क्वायर से, तो that is called acute angle triangle. ठीक है जी, आ जाओ भैया, वेरी गुड। ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर और इक्वल्स टू सी स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तो ये पच्चीस आ गया और ये भी पच्चीस हो गया, दोनों बराबर हो गया। तो किसकी साइड हो गई ये? हाँ, तो राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। तो एंगल के बेस पे हम आइडेंटिफाई कर लेंगे और साइड के बेस पर भी हम आइडेंटिफाई कर लेंगे कि कौन सा ट्रायंगल है। Get it? चलिए जी, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। चलो नोट कर लिया है, करो। हाँ हाँ, और एंगल के बेस पे, हाँ सुशोभित बोलो।
रोहित बताओ, बोलो, एंगल के बेस पर साइड के बेस पर दोनों। हम्म हम्म हाँ हाँ बेटा एक्यूट एंगल ट्रायंगल में हर एंगल 90 डिग्री से छोटा होगा और तीनों का सम 180 डिग्री होगा, ठीक है ना। राइट एंगल ट्रायंगल में एक एंगल 90 डिग्री का होगा और तीनों का एंगल क्या होगा, तीन एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। और ऑब्ट्यूज में, हाँ ठीक है, बैठ जाओ, साथ की साथ लर्न करते चलो इसे। यहाँ देखो बेटा, ये राइट एंगल है 90 डिग्री है और ये एंगल थीटा है। हिमांशु अगर ये 90 है, ये थीटा है, तो ये एंगल कितना है? ये 90 है, ये थीटा है, तो ये एंगल कितना है? हम्म। इस ट्रायंगल का नाम रख लेते हैं ए बी सी, ठीक है। और आप अच्छे से जानते हो angle A plus angle B plus angle C कितना होता है, 180 डिग्री होता है। एंगल ए मुझे निकालना है, एंगल बी कितना है 90 डिग्री, एंगल सी कितना है थीटा इक्वल्स टू 180 डिग्री। तो एंगल ए कितना हो जाएगा, 90 उधर जाएगा, 90 बचेगा, तो 90 माइनस के थीटा हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तो ये कितना आ गया, 90 माइनस के थीटा आ गया। बात क्लियर होगी, ठीक है। चलिए अच्छा, मैं यहाँ पे एक साइड ले लेता हूँ इसकी, 3 4 5, राइट एंगल की साइड ले ली मैंने ये, ठीक है। मैंने कहा बेटा कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, मान लो ये हिमांशु खड़ा है यहाँ पे और ये इधर देख रहा है, तो जब ये इधर से इधर देख रहा है तो इसके सामने ये पड़ेगा, तो इसके सामने ये परपेंडिकुलर होगा, इसके सामने क्या होगा, ये परपेंडिकुलर होगा। परपेंडिकुलर जब एंगल चेंज होगा तो परपेंडिकुलर और बेस चेंज हो सकते हैं आपस में, बट हाइपोटेनस कभी भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, अगर मान लो यहाँ पे एक लड़का खड़ा है रोहित और ये इधर देख रहा है तो इसके सामने दीवार ये नजर आएगी, तो ये परपेंडिकुलर होगा इसके सामने। क्या होगा? ये परपेंडिकुलर होगा इसके सामने। तो हमेशा परपेंडिकुलर और बेस का ध्यान रखना है। और बेस का कब ध्यान रखना है? जब जो एंगल ले रहे हो। अगर मैं ये एंगल ले रहा हूँ तो मेरे, मेरे लिए ये परपेंडिकुलर होगा और ये बेस हो जाएगा। अगर मैं ये एंगल लूंगा तो मेरे लिए ये परपेंडिकुलर हो जाएगा और ये बेस हो जाएगा, हाइपोटेनस वही रहेगा। नोट करो इसे। एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ आपसे। ये राइट एंगल ट्रायंगल है और मैंने कहा बेटा तीन चार छः, क्या ये राइट एंगल ट्रायंगल की साइड है? तीन चार छः। कि सर हम साइड की प्रॉपर्टी लगा के देख लेते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल की क्या प्रॉपर्टी होती है? ए स्क्वायर जमा बी स्क्वायर बराबर सी स्क्वायर। तो ये छोटी छोटी साइड हो जाएंगी, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, और ये कितना आएगा छत्तीस। ये बराबर आना चाहिए था तो ये पच्चीस आया और ये कितना आया छत्तीस आया, तो ये बराबर ही नहीं है, तो ये राइट एंगल ट्रायंगल की साइडें नहीं है, ठीक है ना। अगर आपसे पूछ ले कोई कि ये क्या ये राइट एंगल ट्रायंगल की साइडें हैं, तो राइट एंगल ट्रायंगल की साइडें नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे, मैंने कहा बेटा तीन चार पाँच, क्या राइट एंगल ट्रायंगल की साइडें हैं ये? भाई तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, नौ और सोलह पच्चीस हो गया और पाँच का पच्चीस, तो पच्चीस पच्चीस के बराबर हो गया, राइट एंगल ट्रायंगल की साइड होगी। ऐसे ही हम मुंह उठा के किसी को भी राइट एंगल की साइडें नहीं बोल सकते, ये बात क्लियर हो गई। उससे पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे, यानी कि उसे रख के देखेंगे हम प्रॉपर्टी में फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। मैंने कहा जब अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल की साइडें हैं बच्चों, ठीक है, तो इनके जो मल्टीपल होंगे वो भी राइट एंगल ट्रायंगल की साइडें होंगी। मल्टीपल दो से गुणा कर दो सब में, छः, चार दूनी आठ और पाँच दूनी दस। अब तीन से गुणा कर दो, तीन तिया नौ, चार तिया बारह और पाँच तिया पंद्रह। चार से करो, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस। पाँच से करो, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पच्चीस। छः से करो, छः तिया अठारह, छः चौक चौबीस, छः पंजे तीस। सात से करो, सात तिया इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस। आठ से करो, आठ तिया चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ पंजे चालीस। नौ से करो, नौ तीस सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, नौ पंजे पैंतालीस। दस से करो, दस तिया तीस, दस चौक चालीस और दस पंजे पचास। ठीक है, इनके जितने भी मल्टीपल होंगे वो सारे के सारे क्या होंगे, राइट एंगल ट्रायंगल की साइडें होंगी वो सारी की सारी। करो नोट इससे जल्दी।
इसे नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो अब थोड़ा आगे चलते हैं ना। अगर मैं आपसे कहूँ बच्चों साठ तिरसठ और क्वेश्चन मार्क, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, और मैं कहता हूँ ये क्वेश्चन दे दिया मैंने, find the value of question mark, मुझे क्वेश्चन मार्क की वैल्यू बताओ कितनी आएगी, क्वेश्चन मार्क की वैल्यू बताओ मुझे कितनी आएगी। ठीक है, हम ये बात अच्छे से जानते हैं सर, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस के बेस का स्क्वायर ये होता है। ठीक है, परपेंडिकुलर कितना है हमारा साठ, साठ का स्क्वायर प्लस बेस कितना है सिक्सटी थ्री। ठीक है, इसका स्क्वायर कितना आया बेटा, हाँ एट्टी सेवन, इसका कितना आया, कितना ये ना, अब जोड़ के कितना आया, ये आया, ये एच स्क्वायर की वैल्यू आई और मुझे एच की वैल्यू चाहिए तो इसका रूट ले दूंगा। अब यहाँ देखो पचहत्तर उनहत्तर, आपने बचपन में ऐसे पढ़े होंगे फैक्टर निकालने, है ना, इसके रूट निकालने। हम क्या काम करते थे बेटा बचपन में कि पीछे से पेयर बनाते थे, किसका क्या बनाते थे, पीछे से पेयर, ये बना दिया हमने। अब पचहत्तर में सात सत्तर उनचास, आठ आठ चौंसठ, नौ नौ इक्यासी, तो क्या हो जाएगा आठ आठ चौंसठ हो जाएगा। कितना बचा ग्यारह, और ये पूरा पेयर ही आएगा बाहर, इसमें आठ को जोड़ दो, आठ और आठ सोलह, यहाँ पे वो नंबर लिखना है जो कितना सात, तो सात बार जाएगा ये। एक सौ सड़सठ में सात की मल्टीप्लाई करोगे तो ग्यारह सौ उनहत्तर आ जाएगा और नीचे जीरो बचना चाहिए। तो ये किसका आ गया, एट्टी सेवन का आ गया। किसका आ गया, एट्टी सेवन का आ गया। तो एच की वैल्यू आ गई हमारी एट्टी सेवन आ गई। कितनी आ गई, एट्टी सेवन आ गई। ये बात क्लियर है। या फिर हम इसके फैक्टर कर लेंगे, स्क्वायर और स्क्वायर रूट निकालना मैं बताऊंगा, ठीक है, नहीं इसमें तो बहुत टाइम लगेगा इसे। चलो नोट करो, कर लिया, बढ़े आगे। चलिए अब यहाँ पे आ जाओ।
हमने एक ट्रिपलेट देख लिया है तीन चार पाँच का। ये ट्रिपलेट साथ के साथ याद करते हुए चलना, पीछे के लिए कुछ मत रखना। अब आ जाओ पाँच बारह तेरह पे, चेक करके बताओ बेटा ये राइट एंगल का ट्रिपलेट है या नहीं है। पाँच का पच्चीस, बारह का एक सौ चौवालीस, पच्चीस एक सौ चौवालीस, एक सौ उनहत्तर, तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा। ठीक है, अब इसका जो मल्टीपल होगा वो भी तो इसी का होगा। पाँच दूनी दस, बारह दूनी चौबीस, तेरह दूनी छब्बीस, तीन से मल्टीप्लाई करो पंद्रह, बारह ती छत्तीस, तेरह ती उनतालीस, चार से मल्टीप्लाई करो पाँच चौक बीस, बारह चौक अड़तालीस, तेरह चौका बावन, पाँच से करो रे पच्चीस, बारह पंजे साठ और तेरह पंजे पैंसठ, छः से करो छः पंजे तीस, बारह छिंग बहत्तर, तेरह छिक्के अठहत्तर, सात से करो सात पंजे पैंतीस, बारह सत्ते चौरासी, तेरह सत्ते इक्यानवे, आठ से करो आठ पंजे चालीस, बारह अट्ठे छियानवे, तेरह अट्ठे एक सौ चार, नौ से करो नौ पंजे पैंतालीस, बारह नमा एक सौ आठ, तेरह नमा एक सौ सत्रह, दस से करो पचास, एक सौ बीस, एक सौ तीस। ये बात क्लियर हो गई। ठीक है, अब थोड़ा पहले इन्हें लिख लेते हैं। अब मुझे बताओ तीन चार पाँच पढ़ लिया हमने, पाँच बारह तेरह, तो अगला कौन सा आएगा बेटा? सात चौबीस पच्चीस। चेक करके बताओ फटाफट, राइट एंगल की साइड है, है ना, आएगा सम बराबर आएगा। ठीक है, इनका भी मल्टीपल लो, सात दूनी चौदह, चौबीस दूनी अड़तालीस, पच्चीस दूनी पचास, तीन से सात ती इक्कीस, चौबीस ती बहत्तर, पच्चीस ती पिचहत्तर, चार से सात चौक अट्ठाईस, चौबीस चौक छियानवे, पच्चीस चौका सौ। चलो आगे देखते हैं, अगला कौन सा आएगा? सात चौबीस पच्चीस। अगला देखो बेटा आठ पंद्रह सत्रह होते हैं क्या? नहीं होते। आठ का चौंसठ, पंद्रह का दो सौ पच्चीस हो गया, पाँच चार नौ छः और दो आठ दो सौ नवासी हो गया, सत्रह का स्क्वायर कितना होता है? दो सौ नवासी होते हैं। ठीक है जी, इसे भी कर लिख लेते हैं। आठ दूनी सोलह, पंद्रह दूनी तीस, सत्रह दूनी चौंतीस, तो तीन से करो आठ तिया चौबीस, पंद्रह ती पैंतालीस, सत्रह ती इक्यावन, और चार से करो आठ चौक बत्तीस, पंद्रह चौका साठ, सत्रह चौका अड़सठ, पाँच से करो आठ पंजे चालीस, पंद्रह पंद्रह पिचहत्तर हो जाएगा और ये पिचासी हो जाएगा। अगला कौन सा होगा भाई? अगला नौ चालीस इकतालीस, करो चेक इसे, नौ चालीस इकतालीस, सोलह सौ इक्यासी हो गया बेटा, इकतालीस का स्क्वायर भी सोलह सौ इक्यासी होता है। आ जाओ यहाँ पे, तो देखो नौ दूनी अठारह, चालीस दूनी अस्सी, इकतालीस दूनी बयासी, तीन से करो नौ तीस सत्ताईस, यही तो आएगा। चार से करना बस इतना ही बहुत है, ठीक है। इसे नोट कर लो जल्दी, इसे नोट करो जल्दी। अब यहाँ पे आ जाओ, ये वाला क्वेश्चन था, अगर इनके मल्टीपल अगर राइट एंगल के ट्रिपलेट बन जाते हैं तो इनके रेशियो, ये कहाँ लिखा है हमने, यहाँ लिखा है क्या, हाँ, इनके रेशियो, जैसे मान लो मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पे एक क्वेश्चन लेता हूँ, एक क्वेश्चन मैंने ये ले लिया बेटा, ये राइट एंगल है और मैंने इसकी साइड ले ली, ये इक्कीस ले ली, ये अट्ठाईस ले ली, तो ये निकालनी है, ठीक है ना। तो मैं जानता हूँ ये इक्कीस अट्ठाईस कितना आ जाएगा, पैंतीस आ जाएगा। अब इसे सॉल्व नहीं करना है, अब यहाँ पे ये देखना है कि ये इक्कीस है और ये अट्ठाईस है, सबसे बड़ी साइड यही तो होगी भाई, हाइपोटेनस सबसे बड़ी साइड होगी, ठीक है। इनका कॉमन रेशियो ले लो, कॉमन रेशियो का मतलब ये होता है कि कॉमन नंबर नहीं होना चाहिए इनके बीच में, तो कट कर दो इसे, किससे कटे भाई, तीन सत्ते इक्कीस है ना, सात इक्कीस और सात चौक अट्ठाईस। अब हमें याद आ जाएगा कि तीन चार और पाँच राइट एंगल के ट्रिपलेट होते हैं। ये तीन का कितना गुना है, सात गुना, ये चार का सात गुना, तो ये भी पाँच का कितना हो जाएगा बेटा, सात गुना, पैंतीस हो जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। तो ये आ गया पैंतीस। बात समझ में आई, ठीक है। अब इस क्वेश्चन पर आते हैं, कहाँ है, ये रहा। अब देखो छोटी साइड तो ये है, छोटी इन दोनों में से कोई सी होगी ना, हमें नहीं पता। बहत्तर ये आ गया और अठहत्तर ये आ गया, इनमें से कॉमन नंबर को हटाओ, छः से बारह छिंग बहत्तर, तेरह छक्के अठहत्तर, छः से कटाए ना, तो अब मुझे याद आएगा पाँच बारह तेरह, भाई इतना तो याद रखना ही पड़ेगा ना, पाँच बारह तेरह इतना तो दोस्त याद रखना ही पड़ेगा, है ना। तो ये पाँच आ गया, तो ये कितना गुना था, छः गुना था, ये छः गुना था, और ये भी कितना हो जाएगा, छः गुना, छः पंजे तीस, तो ये एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी आ जाएगी। ये बात क्लियर होगी। कॉमन रेशियो लेके बस ये छोटे छोटे ट्रिपलेट याद रखने, तीन चार पाँच, पाँच बारह तेरह, आठ पंद्रह सत्रह, नौ चालीस इकतालीस, सात चौबीस पच्चीस। चलिए जी, यहाँ पे एक्स की वैल्यू बतानी है आपको।
यहाँ पे x की वैल्यू बतानी है आपको। 7.5, 8.5, यहाँ भी x की वैल्यू बतानी है आपको। यहाँ पे x की वैल्यू बतानी है आपको। करो जी इन चारों क्वेश्चन को। वेल देखना चाहता हूँ। <clears throat> देखो यहाँ पे आ जाओ बेटा, एक बात बताओ, ये बहत्तर है, ये अठहत्तर है, ये निकालनी हमें, ठीक है। कॉमन नंबर हटाओ यहाँ से, कितना आया, बारह छिंग बहत्तर, तेरह छक्के अठहत्तर, तो पाँच बारह तेरह होता है बेटा। कितना छः गुना है, तो ये भी छः गुना हो गया, तो छः पंजे तीस। और ये बात आप भली भांति जानते हो बेटा कि हाइपोटेनस कभी छोटी साइड नहीं बनेगी, है ना। ये बहत्तर है, अगर ये अठहत्तर है तो हाइपोटेनस कभी छोटी साइड नहीं आएगी। हाँ ये तीस या तो बेस आ जाता या परपेंडिकुलर आ जाता, बट हाइपोटेनस कभी नहीं आता। तो ये ट्रायंगल की साइडें नहीं बनेंगी। वैसे ये राइट एंगल के ट्रिपलेट हैं, बट हमने ये साइड मैंने उल्टी रख दी थोड़ी सी, ये बात क्लियर हो गई, तो यहाँ पे नहीं बनेंगी। चलिए यहाँ पे आ जाओ, ये निकालनी है रे, सत्ताईस है और एक सौ तेईस है। कॉमन नंबर बोलो तो नाइन से तीन नाम सत्ताईस, फोर्टी वन, तो ये चालीस आ जाएगा, और चालीस दिया एक सौ बीस, तो ये आ जाएगा एक सौ बीस, है ना। नौ चालीस इकतालीस क्या होते हैं, राइट एंगल के ट्रिपलेट होते हैं। अब यहाँ पे आ जाओ, अगर पॉइंट वाले की बात करें तो पॉइंट को उड़ाई देते हैं। जीवन में अगर ये परेशान कर रहा है तो हटाई दो उसे। तो सत्रह पंद्रह पंजे पिचहत्तर, सत्रह पंजे पिचासी, तो कितना आठ पंद्रह सत्रह, तो पाँच गुना था तो आठ पंजे चालीस। अब यहाँ पे पॉइंट हटाया था हमने, तो एक डिजिट बाद पॉइंट लगा था, या फिर मैं दस से डिवाइड कर देता हूँ, तो यहाँ पे चार आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। यहाँ पे आ जाओ, तो यहाँ पे ये निकाल लेते हैं, ये पैंतीस है और वो कितना है एक सौ पच्चीस। कितने से कट रहा है, पाँच सत्ते पैंतीस और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो आप समझ गए होंगे सात चौबीस पच्चीस और चौबीस पंजे एक सौ बीस, तो ये कितना आ जाएगा, एक सौ बीस आ जाएगा। ठीक है, तो कॉमन रेशियो हटाओ फटाफट और साइड मिल जाएगी। चलिए भाई नोट कर लिया सब, आ जाओ दोस्त, लिखो which among the following Is a Pythagoras triplet. Option है आपके पंद्रह, एक सौ बारह, एक सौ तेरह, ऑप्शन बी पंद्रह, अठारह, इक्कीस, ऑप्शन सी पंद्रह, अठारह, इक्कीस, ऑप्शन सी पंद्रह, सत्रह, बाईस, पंद्रह, सत्रह, बाईस, ऑप्शन डी पंद्रह, आठ, तेरह। करो जी इसका आंसर। अब यहाँ पे राइट एंगल ट्रिपलेट मतलब पाइथागोरस ट्रिपलेट, राइट एंगल के ट्रिपलेट ही तो निकालने हैं हमें। एक तो कॉमन सेंस ये था बेटा, हमने अभी सीखे थे थोड़ी देर पहले कि देखो ये पंद्रह अठारह इक्कीस टाइप का सर हमने कहीं नहीं देखा, हमने देखा था आठ पंद्रह सत्रह का, है ना, तो इसके आसपास का होता है तो यही होता है, तो ये तो गलत वैसे ही हो जाता, ठीक है ना। और यहाँ भी आठ पंद्रह सत्रह के आसपास के ये भी गलत हो जाता सर, ये भी गलत हो जाता, ऑप्शन ए बचता मेरे पास में। तो एक कॉमन सेंस से हम आंसर ये वाला निकाल देते हैं। भाई अभी तो पढ़े हैं हमने, क्या क्या पढ़ा है, तीन चार पाँच और पाँच बारह तेरह और सात चौबीस पच्चीस आठ पंद्रह सत्रह और नौ चालीस इकतालीस। ये बात क्लियर होगी। अभी तो पढ़े भाई, इनके आसपास में तो ये नहीं बैठ रहे हैं तो यही तो बैठेंगे, तो कॉमन सेंस में हम ये हटा देते या निकाल देते, ठीक है। चलो अभी देखते हैं इसे, यहाँ देखते हैं, लिखेंगे some interesting fact about right angle triplet, ठीक है। यहाँ देखेंगे बेटा, ये ए ले लिया मैंने, ए स्क्वायर माइनस के one upon two, A square plus one upon two. ये जो होगा स्मॉलेस्ट साइड होगी ये, and also odd number, and also odd number होगा। ठीक है सर, यानी कि मेरे पास में ये राइट एंगल के ट्रिपलेट आ गए दोस्त, A, A square minus one upon two और A square plus one upon two, ये आ गए। ठीक है सर, अब देखो भैया, जैसे मैं इसे एक एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पे तीन चार पाँच है, क्या है बेटा, तीन चार पाँच। तो यहाँ पे सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, तीन। मैंने कहा सबसे स्मॉलेस्ट साइड होनी चाहिए और कैसा होना चाहिए, वो ऑड होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, ऑड। तो तीन रखेंगे यहाँ पे, तो ये तीन हो गया। यहाँ पे तीन रखो, तीन का स्क्वायर नौ, नौ में से एक गया आठ, और आठ को दो से डिवाइड करा चार, ये आ गया। अब यहाँ पे तीन रखो, तीन का स्क्वायर नौ, नौ और एक दस, दस को दो से डिवाइड करो पाँच, तो तीन चार पाँच ये बन गए। ठीक है, एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं यहाँ पे, पाँच बारह तेरह, तो सबसे छोटी साइड यही तो है, और कैसा नंबर चाहिए, ऑड चाहिए, तो पाँच आ गया। बाकी के चेक करेंगे, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस में से एक गया चौबीस, चौबीस को दो से डिवाइड करा बारह, पच्चीस और एक छब्बीस, छब्बीस को दो से डिवाइड करा तेरह, तो ये आ गए। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। चलें आगे बढ़े, नोट करो जल्दी। तो ये रिजल्ट याद रखना है आपको, A, A square minus one upon two और A square plus one upon two. तो हमारा रिजल्ट था A, A square minus one upon two और A square plus one upon two, ये था। ठीक है सर, यहाँ पे लगाते हैं, सबसे छोटी साइड यही है, ये आगे बेटा पंद्रह, बाकी की चेक करनी है हमें। तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस में एक गया दो सौ चौबीस, और दो से डिवाइड कर एक सौ बारह, और दो सौ पच्चीस और एक दो सौ छब्बीस, तो दो से डिवाइड करेंगे एक सौ तेरह, तो ये राइट एंगल के ट्रिपलेट हो जाएंगे। ये बात क्लियर हो गई। चलिए अब यहाँ पे आ जाओ। अब इसमें केस बनेंगे हमारे दो केस, कितने बनेंगे, दो केस बनेंगे। केस फर्स्ट, ऐसे लिख लेंगे, A should be smallest side and also odd number, odd number. तो क्या था इसका result? A a square minus one upon के टू और a square plus one upon two, यही था भाई। ठीक है सर। दूसरा केस, केस सेकंड क्या बनेगा? केस सेकंड बनेगा, ये ए है ना, ठीक है, A, A should be smallest side and also even number, सम संख्या। क्या रे? सम संख्या। तो इसका रिजल्ट क्या आता है? ए, ए स्क्वायर माइनस के फोर अपॉन के फोर ही था ना, टू था, चेक कर लेते हैं ना इसे एक बार। ए स्क्वायर प्लस के फोर अपॉन के टू। एक काम करो, इवन वाला बोलो तो कोई नहीं, तीन चार पाँच थोड़ी होगा, और स्मॉलेस्ट नंबर इवन होना चाहिए ना उसमें, आठ पंद्रह सत्रह। इससे चेक कर लेते हैं बेटा। देखो सबसे छोटा नंबर आठ है और कैसा है, इवन नंबर है, रखेंगे यहाँ पे तो ये आठ आएगा, आठ का स्क्वायर चौंसठ, चौंसठ में चार गए साठ, तो यहाँ पे कितना ले ले चार, तो फॉर्मूले में यहाँ पे चार करो तो साठ बटे चार तो कितना आ गया, पंद्रह चौका साठ और साठ अड़सठ, सत्रह चौका अड़सठ, सत्रह आ गया, तो आठ पंद्रह सत्रह आ गया। तो ये फॉर्मूला ध्यान रखना। तो स्मॉलेस्ट साइड हो जाएगी और ऑड नंबर के लिए हो जाएगा ए, ए स्क्वायर माइनस के वन अपॉइंट टू और a square plus one upon two. Smallest side हो जाएगी और इवन नंबर के लिए हो जाएगा a, a square minus four upon four और a square plus four upon four हो जाएगा। करिए नोट, कर लिया भाई, नोट कर लिया। तो मैं कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ, इनके जवाब करेंगे आप, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक्स की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ पे एक्स वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन नंबर फोर, एक्स की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फाइव, फोर्टी वन, बाईस पॉइंट पाँच और एक्स, और ये आ जाएगा बेटा fourteen. Question number six, six point two five, one point seven five, और ये एक्स की वैल्यू निकालनी है आपको यहाँ पे। करो। चलो भाई अब आ जाओ यहाँ पे। देखो बेटा इसका कितना आया रे, इधर से कराएं, अच्छा चलो जी इधर से कर लो, साठ तिरसठ और ये क्वेश्चन मार्क। बेटा कितना, बीस या साठ, इक्कीस थी तिरसठ और उनतीस थी सतासी। बीस इक्कीस उनतीस का क्या होता है, ट्रिपलेट होता है, तो यहाँ पे सतासी आ जाएगा, तो ये एट्टी सेवन, क्योंकि तीन गुना है ना, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ, रूट फाइव को मारो गोली तो ये आ जाएगा चालीस रूट फाइव आ जाएगा, क्योंकि नौ चालीस इकतालीस क्या होता है हमारा, राइट एंगल ट्रिपलेट होता है, ठीक है। रूट फाइव कॉमन चल रहा है, ठीक है साहब। यहाँ पे आ जाओ तो बेटा ये सोलह तिरसठ और पैंसठ राइट एंगल के ट्रिपलेट होते हैं और रूट थ्री फ्री में चल रहा है इसके साथ में, तो सोलह ही आ गया, तिरसठ रूट थ्री, रूट थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। आठ पंद्रह सत्रह सिंपल सा है, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, ये चौदह है और ये बाईस पॉइंट पाँच है और ये कितना आएगा, तो काटे, हम्म कटेगा नहीं कट रहा, हैं? एक काम करते हैं ना, इसका दो गुना कर लेते हैं, हैं? चौदह दूनी अट्ठाईस कर लें, बाईस दूनी चौवालीस और एक पैंतालीस, अट्ठाईस पैंतालीस तिरपन होता होगा कहीं। देखो ट्रिपलेट होगा अट्ठाईस पैंतालीस तिरपन का, है ना। तो बेटा ये दो गुना कराए तो इसका आप आधा करके इधर लिख देते हैं, तो कितना आ जाएगा, छब्बीस दूनी बावन, छब्बीस पॉइंट पाँच, तो ये आ जाएगा छब्बीस पॉइंट पाँच। चलिए जी, इसे बोलो राजा, पॉइंट को तो गोली मारे, तो वन सेवेंटी फाइव सिक्स, और यहाँ पे एक छोटी वैल्यू ये आ जाएगी, और six two five. Common number हटाओ, पाँच से काटे, पाँच तिया पंद्रह, पचम पच्चीस, पाँच एकन पाँच, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, फिर काट पाँच सत्ते पैंतीस, और पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, तो सात चौबीस पच्चीस हो गया बेटा। और सात का कितना है, पच्चीस गुना है, तो चौबीस का पच्चीस गुना कितना होगा, चौबीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस, चौबीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस, नहीं कितना आएगा, छः सौ पचास। देखो एक बार करके देखो जल्दी, चौबीस और पच्चीस करके देखो, छः सौ आएगा। तो बेटा ये छः सौ आया, और ऊपर दो डिजिट बाद दशमलव लगा हुआ है, तो दो डिजिट बाद लगा दूंगा छः आ जाएगा, ये आ जाएगा। ठीक है, बस हो गए सारे। चलिए बात समझ में आ गई। तो हमने ट्रिपलेट पे काम कराया अभी, है ना। तो जितने भी मल्टीपल होंगे या जो अलग से यूज होंगे, लेस देन जो हाइपोटेनस हंड्रेड होगा वो भी लिखा दिया मैंने, उनको ज़्यादा ध्यान रखना है, और जो स्टार मार्क करा दिए उनका ध्यान रखना है विशेषकर। ठीक है, चलिए जी अब आ जाते हैं आगे। बेटा अब स्टार्ट होगी हमारी ट्रिगो। क्या होगी जी, अब स्टार्ट होगी बेटा ट्रिगो। अभी तक ट्रिगो नहीं थी, अभी तक बेसिक ही चल रहा था उसका। अब ट्रिगो में एंटर करेंगे हम, ट्रिगो में एंटर करेंगे हम। वो क्या था सर, वो भी भैया ट्रिगो ही थी, बट वो इसका बेसिक था। मुझे ये बताओ देख के यहाँ पे कि क्या ये दोनों ट्रायंगल सेम है? हैं भाई, अलग अलग आकार के हैं? ये बताओ मुझे। ये बेटा अगर 45 डिग्री है और मैंने ये भी 45 डिग्री ले लिया, अब बताओ। चलो तो मैंने ये 90 डिग्री ले लिया और ये 90 डिग्री ले लिया, चलो तो ये और दुविधा बची होगी तुम्हारे मन में। अब अब सेम है तो बड़ी दुविधा है। हाँ, तो अगर ये सेम है तो ये इतना छोटा बनाया मैंने, ये इतना बड़ा बनाया है, तो फिर इतना इतना स्पेस क्यों लिया फिर मैंने? है? ठीक है ना। चलो अच्छा, इस काम को हम सीखेंगे कहाँ पे? ज्योमेट्री में सीखेंगे। इसका मतलब ये है राजा, इसका रेशियो टू रेशियो थ्री है साइड का, कितना? टू रेशियो थ्री है, ठीक है। और अगर मैंने ये ले लिया चालीस और ये ले लिया साठ, तो ये तो साठ सेंटीमीटर या साठ मीटर मान लो या किलोमीटर मान लो, ये चालीस हो गया। ये तो रियल वैल्यू है, क्या है? रियल वैल्यू। और ये क्या है? रेशियो। इनके रेशियो सेम होंगे और बट साइड अलग अलग होंगी। रेशियो सेम होंगे बट साइड अलग अलग होंगे। कैसे सर? देखो देखो भैया, बीस दूनी चालीस और बीस या साठ, तो बीस या साठ, टू रेशियो थ्री और टू रेशियो थ्री, ठीक है ना। साइड अलग अलग, रेशियो सेम होंगे, साइड क्या होगी? अलग अलग होगी। बात समझ में आ गई? चलिए अब आते हैं थोड़ा सा आगे, इसे नोट नहीं करना, रहने दो। अब यहाँ पे आ जाओ, अभी टाइम है ना रे, तुम तो बेले हो गए हैं? हैं? हाँ, चाय का भी तो होगा तुम्हारा समय। चलिए आ जाओ। This one hypotenuse, this base और दिस परपेंडिकुलर। ये बात क्लियर है? चलिए ये बात समझ में आ गई रे, ये बात क्लियर है? चलिए ये बात क्लियर है। चलिए आप ये बात भली भांति जानते हो, ये P का स्क्वायर प्लस B का स्क्वायर बराबर एच स्क्वायर, ये बात क्लियर है भाई? ठीक है, ये बात क्लियर है। मैं एक काम करता हूँ, दोनों साइड में एच स्क्वायर से डिवाइड कर देता हूँ। क्या करता हूँ बच्चा पार्टी? तो वेरी गुड, किससे कर दूँ बेटा? एच स्क्वायर से डिवाइड कर देता हूँ। तो इस पे, इसकी इमेज पे कोई फर्क पड़ेगा? पड़ेगा। Very good, P upon H का होल स्क्वायर हो जाएगा ये, प्लस के बी अपॉन एच का होल स्क्वायर हो जाएगा, इक्वल्स टू क्या हो जाएगा?
एच अपॉन एच का होल स्क्वायर हो जाएगा। बट अभी तो मैंने वो भी रेशियो भी तो बताने, ये डायरेक्ट थोड़ी बता दूंगा। तो पहले रेशियो पे चलते हैं, पहले किस पे चलते हैं? रेशियो पे चलते हैं। ठीक है, यहाँ पे आ जाओ। पहला परपेंडिकुलर ने हाइपोटेनस के साथ रेशियो बनाया। किसके साथ? परपेंडिकुलर ने हाइपोटेनस के साथ रेशियो बनाया। तो इसे कौन, इसे एंगल को ले लेते हैं हम थीटा। क्या ले लेते हैं? थीटा ले लेते हैं। तो इसे नाम दिया गया क्या रे? Sine theta. अब ऐसा मत सोचना सर साइन थीटा ही क्यों दिया, ठीक है ना। जिसने डिजाइन करा उसने भैया ये अपना राजा रानियों के नाम पे रख दिए, ठीक है ना। अगर कल को कोई चीज तुम डिजाइन करोगे तुम अपने नाम पे रख दोगे उसे, हाँ ठीक है ना। तो साइन थीटा ने कहा जो मेरा रेशियो मैं पसंद करता हूँ परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस को, तो परपेंडिकुलर हाइपोटेनस के साथ रेशियो बन गया। चलो जी, ये बात समझ में आ गई भैया इतनी। एक तो ये आ गया। दूसरा रेशियो कौन आया? दूसरा रेशियो आया कि भैया बेस और हाइपोटेनस के साथ में कौन बनाएगा रेशियो, तो ये कौन बनाएगा रे? ये बनाएगा कॉस। तो कॉस ने कहा जी ये मैं बना लूंगा, ठीक है जी। तीसरा, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस के साथ में किसने रेशियो बनाया? टेन ने बनाया। किसने बनाया? टेन ने बनाया, ठीक है साहब। अब इन्होंने ऐसी रेशियो बना दिया ना, बेस अपॉन परपेंडिकुलर के साथ में किसने बनाया? कॉट थीटा ने बनाया। <clears throat> चलिए जी <clears throat> अगले पे आ जाओ, पांचवा। मुझे बताओ हाइपोटेनस अपॉन बेस के साथ में किसने बनाया? सेक थीटा ने बनाया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो और क्या बचा रहे? एच अपॉन पी, तो इसके साथ किसने बनाया? कोसेक थीटा ने बनाया, है ना। हाँ, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं दौड़ाना है, सिंपल सिंपल सा इन लोगों ने रेशियो बना लिए। साइन ने रेशियो पसंद करा परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस के साथ में, कॉस ने बेस अपॉन हाइपोटेनस के साथ में, साइन और कॉस का उल्टा कर देते हैं तो ये आ जाते हैं, टेन और कॉट ये आ गए। ये बात समझ में आ गई, ठीक है। ये नोट कर लिया है, करो जल्दी, नोट करो जल्दी।